हेलो दोस्तों, आज मैं लेकर के आई हूँ आंवले की दो new recipe. आंवला हमारे स्वास्थ्य के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। कहते हैं कि आंवले से सौ बीमारियाँ ठीक होती हैं। तो अगर एक, एक आंवला इतना ज़्यादा फ़ायदेमंद है तो क्यों ना हम किसी न किसी रूप में आंवले का सेवन करें। मैं तो बहुत ज़्यादा आंवले की रेसिपी बनाती हूँ और आंवला मैं इतना ज़्यादा स्टोर भी करके रखती हूँ कि एक साल पूरे ही चल जाए मेरे। तो चलिए आज जो रेसिपी मैं लेकर के आई हूँ वो रेसिपी बनाते हैं। तो आज मैं दो रेसिपी बनाऊंगी फ्रेंड। तो पहली रेसिपी में ये जो आंवला है उसे हम आंवला और सेब मिक्स करके आज हम awle ka jam बनाएंगे, जो कि बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो इसके लिए हम यहाँ पर एक पाव आंवला और उतना ही एप्पल लिए हैं। तो क्या करना है आपको, आंवले को अच्छी तरह से धो करके पोंछ करके आंवले को घिस लीजिएगा, कद्दूकस कर लीजिए और फिर उसके बाद जो हमारा एप्पल है उसे भी आप छील करके कद्दूकस कर लीजिए। तो यहाँ पर हमारा कद्दूकस हो गया है। बहुत ही ही छोटी सी रेसिपी है फ्रेंड, बट ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर जब हम जैम बना रहे हैं तो ये जो आंवले का पानी होता है इसे मैं निकाल दे रही हूँ। ये ऑप्शनल है फ्रेंड, बट आप जब जैम बना रहे हैं तो जब ये थोड़ा सा पानी निकाल देंगे तो जो आंवले का कसैलापन होता है वो आपका नहीं आएगा जैम से। और ये पानी जो है कि आप किसी भी तरह से यूज कर सकते हैं। आंवले का कोई भी हिस्सा बेकार नहीं होता है। और ये जो पानी है इसे आप चाहें तो सुबह सुबह खाली पेट आप गुनगुने पानी में एक ढक्कन डाल करके पी सकते हैं, या फिर जब आप हेयर वॉश करते हैं उसके बाद अपने बालों में लास्ट में एक ढक्कन पानी, एक, एक जग पानी में एक ढक्कन मिक्स करके आप अपने बालों में लगा सकते हैं। तो फिर चलिए अब यहाँ पर क्या है कि जितना हम आंवला लिए हैं ना उतना ही हमें यहाँ पर चीनी भी लेना है। तो हम कटोरी से अपना मेज़रमेंट कर लिए हैं। एक कटोरी मेरा आंवला है, एक कटोरी से थोड़ा सा ज़्यादा है, तो उतना ही हम यहाँ पर चीनी भी ऐड करेंगे। तो दोनों चीनी और जो हम एप्पल भी जो कद्दूकस किए थे सारी चीज़ों को हम इसमें डाल देंगे। और फिर अब हमें इसे सिर्फ पकाना है। मेन काम हमारा जो आंवले को लेकर के होता है वो घिसना ही है। यहाँ पर सबसे ज़्यादा टाइम टेकिंग आपका आंवले को घिसना है। बाकी आंवला की ये जो जैम है ये बनने में आपका ज़रा भी टाइम नहीं लगता है। जैसे कि मेरा एक पाव आंवला एक पाव और एप्पल था तो ये मिल बनने में सिर्फ 10 मिनट का टाइम लगा है फ्रेंड। और 10 मिनट में ये मेरा आधा केजी के लगभग बन कर के रेडी हो गया, क्योंकि हम एक पाव आंवला और उतना ही एप्पल लिए हैं और उतना ही चीनी लिए हैं, तो ये लगभग आधा केजी क्वांटिटी में हमारा बन कर के रेडी हो गया है। आप इसमें फ्लेवर भी ऐड कर सकते हैं, जैसे कि इसमें ड्राई फ्रूट वगैरह भी डाल सकते हैं और इलायची पाउडर वगैरह सब कुछ डाल सकते हैं।
और आप इसमें देसी घी भी डाल सकते हैं अगर डालना चाहें तो। मैं कुछ भी नहीं ऐड की हूँ। बस इसे आपको सुबह शाम जब मन करे तब आप इसे एक चम्मच लेकर के खा लीजिए। इसमें एप्पल भी मिक्स है जो कि आपके हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा है। और आंवले का तो मतलब उसके गुणगान कर जितना भी करूँ उतना कम है। आंवला खाने से हमारे बाल हैं, हमारे आँख है, हमारी स्किन है, हमारा शुगर है, हर एक चीज़ सही रहता है। <coughs> सॉरी फ्रेंड। तो अब लगभग हमारा चलाते चलाते अब ये आंवला की जो रेसिपी है ये बन कर के रेडी हो गई है। तो हमें गैस बंद कर दिए हैं और बहुत ज़्यादा मतलब कि इसको पका करके एकदम सूखा ड्राई नहीं करना है, थोड़ा सा लस पट रहे आपका शुगर तो ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है खाने में। कलर आपके सामने है कि ये कलर कैसा है और इसका कलर जो है कि चेंज भी नहीं होगा। और ये कम से कम इसमें एप्पल भी मिला है तो भी अगर फ्रिज में रखेंगे तो पूरे साल आपका ये आंवला चल जाएगा और अगर बाहर रखेंगे तो भी ख़राब तो बिल्कुल भी नहीं होगा, क्योंकि शुगर में हर एक चीज़ मेल्ट हो गया है तो शुगर पड़ जाता है तो चीज़ें हमारी ख़राब नहीं होती। तो चलिए अब हम सेकंड रेसिपी बनाएंगे फ्रेंड। तो ये जो सेकंड रेसिपी है ये इतना ज़्यादा मतलब कि हमारे हेल्थ के लिए फ़ायदेमंद है ना फ्रेंड। यहाँ पर जो ये मेरा पिछले साल का जो आंवला हम बनाए थे, आंवले को घिस करके जो मुरब्बा, आंवले का छुंदा जो भी आप कहते होंगे, हम लोग तो घिसा हुआ मुरब्बा कहते हैं। तो ये हम इतना ज़्यादा दो केजी का बना दिए थे और मेरा ये एक सीसी मेरा बर्नी जो है कि ये बच गया था। तो इसी का हम आज बहुत ही स्वादिष्ट सी रेसिपी बनाएंगे फ्रेंड। अगर आपके यहाँ आंवला, अगर आपके यहाँ भी इस तरह से पिछले साल के या कई सालों के पड़े हो ना, तो आप ये रेसिपी बना सकते हैं। और अगर नहीं है तो आप ताज़ा आंवला ले करके बिल्कुल इसी तरह से घिस करके और उसमें जितना शुगर है, सॉरी जितना आंवला है उतना आप गुड़ या फिर शुगर ऐड कर दीजिए। फिर उसको आ, मतलब पका लीजिए, उसका पूरा चीनी और गुड़ जो भी डालेंगे आप उसे सुखा लीजिए। उसके बाद से ये वाली रेसिपी आप बना सकते हैं। तो यहाँ पर हम जो मेरा पुराना आंवला है फ्रेंड वही हम यूज़ कर रहे हैं। तो इसमें जो है ना कि ये कम पूरे साल भर का है, देखिए बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुआ है और कलर भी इसका चेंज नहीं हुआ है और खाने में भी ये बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट है। और मेरे आ, मतलब मैं तो बहुत ज़्यादा आंवला खाती हूँ और मैं सुखा करके भी रखती हूँ पूरे साल भर के लिए। अभी मैं आगे सुखाऊंगी भी, आगे की रेसिपी आपको मिलेगी। जैसे जैसे अभी आंवला बहुत दिनों तक आएगा, बट हमारे यहाँ धूप का प्रॉब्लम है इसलिए मैं अभी नहीं सुखा रही हूँ।
तो बस ये हमारा पक गया है। अब इसमें हम कुछ फ्लेवर ऐड करेंगे फ्रेंड। तो जो फ्लेवर ऐड करेंगे ना, वो तो हमारे मतलब कि गैस वगैरह भी जिसको बनती है ना, वो भी अगर इसका एक कैंडी खा लेगा ना, एक गोली खा लेगा तो सर्दी, जुकाम, गैस सब चीज़ इससे ठीक रहती है। तो यहाँ पर हम एक मतलब थोड़ा सा देख लीजिए क्वांटिटी आधा केजी के हिसाब से ही हम यहाँ पर चीज़ें लिए हैं। तो यहाँ पर काली मिर्च है, अजवाइन है, हींग है और जीरा है। इन सबको थोड़ा सा भून लेना है और भून करके हमें इसको खलबट्टे में कूट लीजिए। क्वांटिटी मेरे मतलब इसकी इतनी कम है कि मिक्सी में हमारे नहीं पिसाएगी, इस वजह से हम इसको खलबट्टे में इस तरह से कूट ले रहे हैं। और जब आपने जो चीनी और सॉरी जो आंवला भी आपने मतलब कि पकाया है, ओल्ड जो पुराना हमारे आंवले की रेसिपी बची हुई है, तो जब वो एकदम ठंडा हो जाएगा ना तभी इसे आप ऐड करिएगा, नहीं तो इसमें हम अजवाइन ऐड किए हैं ना, तो जब गरम गरम में डाल देने से अजवाइन का जो फ्लेवर है ना वो कड़वा लगता है, इसलिए एकदम पूरी तरह से ठंडा हो जाएगा फिर आप उसमें ये जितना ऐड करना चाहे उतना ऐड कर सकते हैं। और थोड़ा फ्लेवर के लिए हम यहाँ पर थो बहुत ज़रा सा लाल मिर्च, तीखा लाल मिर्च है फ्रेंड, बहुत ज़रा सा लाल मिर्च का पाउडर ऐड किए हैं और इसमें काला नमक ऐड किए हैं। बस इतना ही मसाला इसमें हमें डालना है। तो इसे अब आप हाथों से मिक्स कर लीजिए और फिर गोल गोल या लंबा कैसे भी आप इसको कैंडी का रूप भी दे सकते हैं। और ये पाचक की गोलियाँ कहिए तो बन करके रेडी हो गई हैं। फ्रेंड वाकई में ये बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। इसमें अजवाइन, हींग और काला नमक, जीरा ये सब मिक्स है, तो इनका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। अजवाइन हमारे बॉडी को गर्म रखता है। आंवला की तासीर भी जो है वो ठंडियों में गर्म ही होती है। तो और इसमें जो हींग पड़ा है ये सबसे सब जो है कि हमारे गैस के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो इस तरह से आप कोई भी रूप में, कोई भी साइज़ में आप बना सकते हैं। तो ये मेरा awla candy बन करके ये रेडी हो गया है। आंवले का कहिए तो पाचक पाचक की गोलियाँ। तो आप बताइएगा कि कैसी लग रही हैं। तो आप बना करके खाएंगे तब पता चलेगा फ्रेंड। और जो थोड़ा सा हम बचा लिए थे ना, अभी ऊपर से ऐड कर देंगे, तो ऊपर से भी थोड़ा सा मतलब कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है डाल देने से। तो फ्रेंड अगर आप लोगों को ज़रा सी भी मेरी आज की ये आंवले वाली रेसिपी पसंद आई होगी ना, तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। मिलेंगे हैं किसी और नेक्स्ट वीडियो में, तब तक।